राधा वल्लभ श्री हरिवंश, सभी को राधे राधे। और घर में हो गई है अचानक से एक परेशानी। मोटर है जो पानी वाला, उसका पंखा जाम हो गया है। तो ये भैया बुलाए हैं प्लम्बर और मिस्त्री भी आया था, तो उन्होंने कहा कि भाई निकालना पड़ेगा पूरा मोटर बाहर, तब चेक करेंगे। बाहर से तो ऐसा ही पता चल रहा था कि पंखा जाम हो गया है। और घर में ये छोटे मोटे काम तो चलते ही रहते हैं, आपको पता है, क्योंकि घर है, सामान है तो ख़राब भी, भी आई जाती है इसमें। और कुछ ना कुछ लग ही रहा है काफ़ी दिन से। कभी बंदर कुछ तोड़ जाते हैं, कभी एसी ख़राब हो जाता है, कभी मोटर, कभी कुछ कभी कुछ। अभी तीन चार दिन पहले बंदरों ने एक इतना अच्छा ऊपर चंपा का पेड़ हो रहा था, वो तोड़ दिया था। एक दिन पानी की टंकी का पाइप तोड़ के चले गए। बस चलो कोई बात नहीं, सब ठीक कराएंगे। और देखो ये है वो चंपा का पेड़ जो बंदरों ने तोड़ा था। ये बड़ा सुंदर सा था, इसकी पत्तियां तो मैंने तोड़ दी थी और ये यहाँ था इस तरह। देखो बड़ी सुंदर डाली हो रही थी ये, पत्तियां मैंने इसकी निकाल के फेंक दी, बाकी नहीं तो वो इसकी सारी एनर्जी ले लेती। तो यहाँ से ऊपर से कूदा वो, पेड़ के ऊपर ही कूद गया सीधा, तो पूरी टहनी टूट गई है। अब मैं इसको यहाँ से नीचे से काट के थोड़ा सा छोड़ दूँगी दो तीन दिन के लिए, उसके बाद इसको लगाऊंगी फिर। तो आज तो मैंने काट के छोड़ दिया है बस ऐसे ही, यहीं पे धूप में यहीं पड़ी रहेगी तो थोड़ी सूख जाएगी, वरना तो इसकी ये ना टहनी गल जाती है अगर तुरंत लगा देते हैं। तो आज इस टहनी को मैं लगाऊंगी और टहनी लगाने के लिए मैंने एक छोटा सा ही गमला लिया है ये। और अब मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, अगर आपको कोई कटिंग लगानी है तो आप लगा सकते हैं, बहुत अच्छी चल जाएगी इस समय कटिंग गुलाब की या किसी भी पौधे की। आपको अगर कोई कटिंग लगानी है तो इस मौसम में आप लगा लीजिए, पूरे सितंबर आप लगा सकते हैं, बहुत अच्छी सर्दियों में आपकी कटिंग अच्छी हो जाएगी। फरवरी में और मार्च में तो फूल देने लायक हो जाएगी अगर आप लगाएंगे तो। तो ये कटिंग मैं अब लगाऊंगी। तो ये गमले में पता नहीं कौन सा पौधा था, वो सूख गया, तो मैं उसको निकाल कर इस किसी को लगा दूंगी। हाँ, ये सूखा था बिल्कुल, इसमें पानी डल गया थोड़ा सा, तो उसकी वजह से थोड़ी गिल्ली होगी इसकी मिट्टी। और इसमें मैं नीचे थोड़े से, इसमें तो कट्टा लगा हुआ है नीचे, मैं नहीं लगाया था क्योंकि पहले भी मैं नहीं लगाया इसमें पौधा, मेरे अलावा कोई और गार्डनिंग करता ही नहीं हमारे घर में। तो थोड़े से मैंने इसमें एक वो दिया तोड़ के डाल लिया और अब बस इस सीधा इस टहनी को इसमें खड़ा कर दूंगी। थोड़ा सा गोबर का खाद मिला दूंगी मिट्टी में। वैसे तो भुरभुरी मिट्टी है क्योंकि मैं अच्छे से मिक्स सॉइल मिक्स करके तभी पेड़ लगाती हूँ।
चाहे तो आप अगर गीली मट्टी है तो थोड़ी सी हल्दी या फंगीसाइड डाल सकते हैं, जिससे पौधे में फंगस ना लगे। लेकिन इस मट्टी में सब कुछ मिला हुआ है पहले से ही। मैं लगभग जब पेड़ लगाती हूँ तो सब में मट्टी में डाल ही देती हूँ थोड़ी सी हल्दी वगैरह। तो अब इसको मैं, क्योंकि काफ़ी बड़ी डंडी है ये तो बिल्कुल नीचे तक रखूँगी। अगर जड़ निकल आएंगी इसमें अच्छे से तो उसके बाद फिर इसे बड़े गमले में ट्रांसफ़र कर देंगे। और इसमें बहुत आसानी से जड़ निकल जाती है, क्योंकि ये चंपा का पेड़ जो होता है बहुत हार्डी प्लांट है, मतलब मरता नहीं है इतनी जल्दी। अगर आप पानी ज़्यादा ना दें इसमें, अगर आपने कटिंग लगाई है, कटिंग डाल लगाने के बाद एक बार पानी से भर दें और फिर कम से कम आठ दस दिन पानी ना देना इसमें। जब बिल्कुल मट्टी सूख जाए तब पानी देना है और गमले को ऊपर तक मट्टी तक भर दें। क्या जब पानी आप देंगे तो इसमें ज़्यादा पानी नहीं रुकेगा। तो ये भी एक ट्रिक होती है कि गमले को ऊपर तक भर देंगे ना आप, तो पौधे के गलने के चांस कम हो जाते हैं। तो अभी मैंने क्या करा है, ये सारी मट्टी और जो खाद था तो गमला ऊपर तक भर गया है, तो सारी मट्टी मैं इसी में लगा दूंगी। थोड़ा बहुत स्प्रे से पानी दे दूंगी बाद में, या एक बार तो मैं पूरा अच्छे से फुलफिल कर दूंगी इसे पानी से, फिर नहीं दूंगी बाद में। वैसे तो अभी बारिश का मौसम है, थोड़ा सा छींटे से लग ही जाते हैं। तो अभी तो मैंने इसको अच्छे से देखो कर दिया है। और अभी मैंने जब पीछे गर्मियों में आपने देखा था मैंने चंपा की कटिंग करी थी, तो वो कटिंग मैंने पहली बार लगाई थी, मतलब उससे पहले मैंने कभी चंपा की कटिंग नहीं लगाई थी। लेकिन वो कटिंग क्या हुआ, सक्सेस हो गई है मेरी। चार कटिंग मैंने एक ही गमले में लगा दी थी। देखो ऐसे ही बिल्कुल चारों इस गमले में लगा दी थी और चारों इतनी अच्छी हो गई हैं, इससे मेरे चार पौधे तैयार हो गए हैं। देखो कितने सुंदर, नेक्स्ट सीजन तक इनमें खूब फ्लावरिंग होगी। देखो इनकी रूट कितनी अच्छी बनी है, गमले में नीचे से भी निकल आई हैं। और जो पेड़ कटिंग किया था वो भी देखो कितना सुंदर हो रहा है। इस वाले की कटिंग करी थी मैंने, देखो कितना अच्छा भरा भरा हो गया, गोल हो गया एकदम से। नहीं तो चंपा के प्लांट इधर उधर भागते रहते हैं, टहनी लंबी लंबी। अगर हम टाइम पे कटिंग करते हैं तो ये अच्छे गोल शेप ले लेते हैं पौधे। तो अब तो मेरा बागीचा बड़ा अच्छा हो रहा है, देख के बड़ा अच्छा लगता है। और चार पौधे तैयार हो गए, दो तीन छत पे हैं। अब की बार तो मुझे खूब सारे फूल मिल रहे हैं अपने मंदिर को सजाने के लिए। और साथ के साथ मैंने सोचा ये मेरे, ये नेक्स्ट डे का वीडियो है, ये चम इसके छोटे वाले चांदनी वाले पेड़ होते हैं ना, वो मैंने दो लिए थे, तो ये भी मैंने लगा दिए हैं। और जो टोकरी है मेरे पास ये खाली रखी थी, इसमें मैंने एक ये बटन बेल लगा दिया, इसको जेड भी बोलते हैं, क्योंकि ना यही ज़्यादा अच्छी चलती है, क्योंकि जो सीजनेबल होते हैं टोकरी में वो बार बार सूख जाते हैं। तो अब मैं सोच रही हूँ कि मैं सारी टोकरियों में जो हैंगिंग वाली टोकरी है सब में बटन बेरी लगाऊंगी, ये हमेशा हरा रहता है और सुंदर भी लगता है। तो अब मैं सोच रही हूँ कि यही लगा दूँगी सब में। और इनमें भी मैंने थोड़ी थोड़ी हल्दी डाल दी है सब में।
ताकि फंगस ना लगे। वैसे तो आज मौसम ठीक था, लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा सा पानी मैं इनमें डाल के छोड़ दूँगी। बारिश आएगी, बाहर ही रख दूँगी, बारिश का पानी भी इनको लग जाएगा। पौधों के लिए बारिश का पानी भी बहुत अच्छा होता है, क्योंकि बारिश के पानी में बहुत ज़्यादा नाइट्रोजन होती है, तो वो बहुत अच्छा रहता है इनके लिए, पौधों के लिए। अगर आपके पौधे अंदर रखे हैं तो कोई आप बाल्टी वगैरह बाहर रख दें, उसमें जो पानी इकट्ठा होता है ना बारिश का, उसको फिर आप अपने पौधों में अंदर लगा दें। और अगर हो सकता है तो सारे पौधों को बाहर रख दें, जब बारिश बंद हो जाए फिर अंदर रख लें, तो इससे उन्हें भी अच्छा सा पानी मिल जाता है, खाद मिल जाता है। बारिश के पानी में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन होते हैं। ये एक छोटी सी मनी प्लांट की बेल थी, <laughs> मैंने ये भी काट के इसी में दाब दी। और मुझे ना प्लांट को फेंकने में बड़ा ही कष्ट होता है, जो जहाँ भी मुझे छोटी मोटी बेल दिखती है मैं उसको ऐसे ही कहीं कहीं लगाती रहती हूँ और वो ऐसे ही हो भी जाती हैं। इस पर जेड प्लांट में थोड़ी सी हल्दी ऊपर से भी डाल दूँगी, क्योंकि जेड प्लांट में भी बहुत जल्दी फंगस लग जाती है। वैसे तो काफ़ी काफ़ी हार्डी प्लांट है जेड प्लांट भी। तो आप भी लगाइए चंपा की कटिंग और एक से कई पौधे बनाइए। और अगर किसी को चाहिए तो बताइए, मैं भिजवा दूँगी आपके घर। मेरी कटिंग तैयार हो गई है चार। तो बस जी आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आजकल मैं शॉर्ट भी अपलोड करती हूँ छोटे छोटे से इन्हीं वीडियो के बना के। अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ बताना कि कैसे लग रहे हैं। और अब आगे आगे दिवाली की त्यौहार आने वाले हैं, मतलब सभी फेस्टिवल शुरू हो जाएंगे, तो अब बस दिवाली की सफाई शुरू होने वाली है। जल्दी जल्दी सफाई कर लीजिए, फिर आराम से त्यौहार मनाइए। अभी तो दस पंद्रह दिन है, थोड़े बहुत गार्डन की केयर कर लीजिए अपनी, अगर आपके पास गार्डन है, नहीं तो फिर घर की सफाई में लग जाइए, ताकि बाद में आप अपने त्योहारों को अच्छे से एंजॉय कर पाएँ। बाय बाय, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी को राधा राधा।